चलिए तो कस्टम बिड देखते हैं, प्रोडक्ट कस्टम। अभी प्रोडक्ट कस्टम है ना, तो प्रोडक्ट कस्टम में भी आप लोगों में जिसका क्वेरी आया था उसमें से ही किसी का देख लेते हैं। नैपकिन वेंडिंग मशीन का तो मिश्रा सर आप भेजो। साइकिल का देख लेते हैं, ट्राई साइकिल का यदि कोई टेंडर निकला होगा, इसका निकल सकता है टेंडर। स्टैटिक साइकिल, मोटरसाइकिल नहीं, ये एक साइकिल स्टैटिक साइकिल बोल के, बाकी तो साइकिल का भी ढूंढना पड़ेगा, ऐसा नहीं है, नहीं एक ही पेज में, बाकी कस्टम बिड में नहीं तो नहीं है। चलो इनका भी देख लेता हूँ, नैपकिन वेंडिंग मशीन का, तो नैपकिन सैनिटरी बोल के सर्च कर देता हूँ। सैनिटरी आइटम में यदि मिल गया तो मिल सकता है, नहीं इसमें भी एक ही है, हाँ है ना, वेंडिंग मशीन का है टेंडर। देखो एक ही टेंडर है और वही टेंडर है सर का, पच्चीस नौ को निकला है, सोलह दस को लास्ट डेट है, कस्टम बिड में निकाला है, तो ये टेंडर हम लोग भर सकते हैं। चलो वैल्यू वाइज इवोल्यूशन है, reserved for make in India. अब इसमें reserve for make in India क्या है, मतलब क्या बोलिए?
सर ओनली वही है।
वाह वाह वाह, कंफ्यूज मत हो जाओ। मेक इन इंडिया रिजर्व्ड मतलब क्लास वन और क्लास टू वाला,
एटी परसेंट होना चाहिए। Class one eighty percent.
Class one eighty percent नहीं, फिफ्टी परसेंट से ज्यादा। अब कितना भी परसेंट हो सकता है वो हमें पता नहीं, वो टेंडर बताएगा। मैंने एग्जाम्पल एट्टी लिया था, यहाँ फिफ्टी परसेंट बोला है, एट्टी बोला तो एट्टी, नाइन्टी बोला तो नाइन्टी, फिफ्टी परसेंट से ज्यादा, ये नहीं पता कितना। ठीक है, इसमें आइटम में टेंडर में दो आइटम है, सैनिटरी पैड का है और एक क्या ये इंसिनेटर का है, ये दो आइटम है। इसका फिफ्टी परसेंट है, इसका भी मेक इन इंडिया परसेंटेज अलग भी हो सकता है, दोनों का फिफ्टी परसेंट है, दो आइटम है। यदि इसके डिटेल्स देखेंगे तो यहाँ पे इसके स्पेसिफिकेशन लिखे हो सकते हैं, देखो लिखा है, इसका डिटेल्स है। ठीक है, तो इसमें दो आइटम का टेंडर है जो कस्टम बिड में। क्या हम इसमें से एक आइटम में टेंडर भर सकते हैं? बोलो, इसमें से मैं एक आइटम सप्लाई कर सकता हूं?
नहीं कर सकते।
नहीं कर सकते, क्योंकि ये वैल्यू वाइज है तो हम नहीं कर सकते। क्लियर हो गया यहां तक? चलो तो ये टेंडर भरने के लिए देखते हैं। ये टेंडर भरने के लिए आपको दो कैटलॉग बनाना पड़ेगा, एक इसका और एक इसका, क्योंकि दो आइटम है तो दोनों का कैटलॉग आपको बनाना पड़ेगा, वो भी नया। तो मैं पहले दोनों का कैटलॉग बना लेता हूं। कैटलॉग बनाने के लिए, नया कैटलॉग बनाने के लिए क्या क्या लगता है?
नया कैटलॉग बनाने के लिए क्या क्या लगता है?
सर इमेजेस लगेंगी।
बराबर, और उसका एक कैटलॉग लगेगा, है ना? लगता है ना?
अमेज़न अमेज़न से उठा लेंगे वो।
अमेजन से उठा लेंगे, ठीक है। आप कहीं से भी उठा लो, जो प्रोडक्ट आप देने वाले हो उसका एक प्रोडक्ट कहीं से भी उठा लीजिए। मान लो ये मेरा प्रोडक्ट है, तो मैं इसका एक पीडीएफ फाइल बना लेता हूँ। ये मेरा पीडीएफ फाइल बन गया, ये रहा, ठीक है। ये मेरा एक आइटम का मैं सेव कर लिया पीडीएफ फाइल कैटलॉग में। अब इसके फोटोज चाहिए मुझे तीन। ये रहा मेरे फोटोज, तो थोड़ा छोटा करेंगे क्या? फोटोज क्लियर है, फोटोज क्यों नहीं आ रहा है? चलो ये फोटो हो गया। इसके तीन फोटो निकाल लेता हूँ, तीन फोटो लगते हैं अपने को। ये रहा एक, दो, एक भी निकालेंगे तो भी चलेगा, उसका नाम बदल के देना पड़ेगा, तो मैं तीन ही निकाल के रख लेता हूँ, जाने दो दिम, उससे अच्छा है, चूज करने में इजी होगा। और इसके ही तीन, तो मैंने स्क्रीनशॉट निकाल लिया तीन का। हो गया एक आइटम का कैटलॉग तैयार। अब दूसरा आइटम का, और एक आइटम क्या बोला है, वेंडिंग मशीन, सैनिटरी पैड डिस्पेंसर, ये डालता हूँ, ठीक है। तो आप जो देने वाले हो उसके हिसाब से प्रोडक्ट आपके रिलेवेंट जो भी प्रोडक्ट होगा उसकी कैटलॉग पहला, ये मान लो मेरा प्रोडक्ट है तो इसके कैटलॉग, ये रहा प्रोडक्ट, इसको मैं पीडीएफ में बना ले रहा हूँ। ओके, ये मेरा कैटलॉग तैयार हो गया। अब इसके तीन photos, one two and three, photos हो गए तीन। तीन फोटो मैंने ले लिए, कैटलॉग भी मैंने तैयार कर लिया, जो आप देने वाले हैं अपने हिसाब से। दोनों प्रोडक्ट के रेडी हो गया। अब मुझे इसके टेंडर भरने हैं, तो इसमें ध्यान देने वाला है make in India. Make in India कितना परसेंट है? फिफ्टी परसेंट। तो मुझे दोनों प्रोडक्ट का fifty percent make in India रखना जरूरी है, नहीं तो मैं टेंडर में पार्टिसिपेट नहीं कर पाऊंगा। अब ये टेंडर में पार्टिसिपेट करने के लिए दो कैटलॉग बनाना पड़ेगा। तो ये टेंडर आईडी को कॉपी करेंगे और मैं टेंडर में पार्टिसिपेट करने के लिए जैसे जाता हूँ ऐसा ही same bid, list of bid, content, exact bid search, और यहाँ पे इस बिड नंबर को पेस्ट।
Participate, no no, yes and save. हो गया, दो आइटम आ गया। सिलेक्ट कैटलॉग, यहाँ पर भी देखो प्रोडक्ट नहीं आ रहा है। यहाँ पे हमेशा नया प्रोडक्ट ऐड करना पड़ेगा। यहाँ से अपलोड न्यू प्रोडक्ट, पर ये कौन सा कैटेगरी में? ये यूनिवर्सल कैटेगरी में होगा, इसको कस्टम प्रोडक्ट बोलते हैं। ठीक है, तो आपको एक नया प्रोडक्ट ऐड करना पड़ेगा। आगे आइए, कौन सा ब्रांड का देने वाले हैं? यदि कोई ब्रांड का देने वाले है ब्रांड का नाम, नहीं तो unbranded. Accept custom specification, yes. ये एकदम सेम नया प्रोडक्ट ऐड करने जैसा। मॉडल नंबर क्या देना चाहते हो? मॉडल नंबर में भी मैं सेम ही डाल देता हूँ। ओके, मॉडल नंबर, इसमें बिड नंबर मैंडेटरी है। कौन सा बिड नंबर? जो आप टेंडर भरने वाले हो, ये वाला बिड नंबर कॉपी किया हुआ है, इसको पेस्ट। ओके, सेवन परसेंट। आप रीसेलर हो या ओईएम हो, तो मैं रीसेलर हूँ। Country of origin India, make in India percentage no कर देंगे तो टेंडर में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएँगे, क्योंकि इस टेंडर में मेक इन इंडिया बोला है। यस, क्या हो गया इसको? समथिंग वेंट रॉन्ग, क्या हो गया ये? टेंडर आईडी गलत डाला है क्या मैंने? सिक्स डबल वन, हाँ डेट खत्म हो गया क्या टेंडर का? सोलह दस, डेट भी है। Five four three, five four three four six double one. हाँ, वो जेम का कुछ प्रॉब्लम था, देखो ले लिया फिर से। इसका परसेंटेज मुझे फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा देना पड़ेगा, नहीं तो मैं टेंडर पार्टिसिपेट नहीं कर पाऊंगा। तो सिक्सटी परसेंट कर देता हूँ, या हंड्रेड परसेंट भी कर सकते हैं। रेट कोई भी डालो, कोई फर्क नहीं पड़ता, इससे आप कम या ज़्यादा में कोट कर पाएंगे। मेन रेट उधर रहेगा, ये रेट से कोई लेना देना नहीं है। ये देखो यहाँ पे कैटलॉग अपलोड करेंगे प्रोडक्ट का, इसीलिए मैंने कैटलॉग बना लिए हैं। ये वाला है पीडीएफ का कैटलॉग, सेवन प्रोसीड और तीन फोटो जो मैंने ऑलरेडी डेस्कटॉप पे रख लिया है। कौन सा था? ये वाला, एक नहीं, ये वाला नहीं था, गलत फोटो डाल रहे हैं, ये वाला है, एक, दूसरा और ये तीसरा। हो गया तीन photo. Accept seven proceed, review terms and condition, close, accept और कैप्चा, पब्लिश हो गया। एक आइटम आपका पब्लिश हो गया, देखो ये देखो आ गया पब्लिश्ड। अब दूसरा आइटम, ये तुरंत पब्लिश हो जाता है। सेम तरीके से आपको दूसरे आइटम का करना है। सिलेक्ट कैटलॉग, इसको ये देखो यहाँ पे अप्रूवल होके आ भी गया। अब इसमें अपलोड न्यू प्रोडक्ट, ब्रांड, यदि कोई ब्रांड का देने वाले तो ब्रांड का नाम, नहीं तो है नहीं। एक्सेप्ट सेम तरीके से दूसरे आइटम का कैटलॉग बनाएँगे, ठीक है। सैनिटरी पैड, मॉडल नंबर डाल दीजिए, बिड नंबर, ये आपका बिड नंबर है। नहीं रेट गया, ये भी as a reseller, country of origin India, sorry make in India, कोई भी डाल दो, नाइन्टी परसेंट, यस। कोई डाउट्स है तो पूछ सकते हो। डॉक्यूमेंट्स डाउनलोड में, सॉरी सेवन पीडीएफ, इसके तीन फोटोज, डेस्कटॉप हो गया, तीन photo, accept seven proceed, review terms and condition, close, और ये हो गया पब्लिश्ड, दोनों आइटम मेरा पब्लिश हो गया, ये भी पब्लिश हो गया। कौन सा कैटेगरी में? यूनिवर्सल कैटेगरी में। इसको कस्टम प्रोडक्ट भी बोलते हैं। अब चलिए दोनों प्रोडक्ट, इसका जनरली नाइन्टी परसेंट चांस है कि अप्रूवल इसका तुरंत आ जाता है, तो आपको ये तुरंत दिखना चालू हो सकता है। हो गया, ये वाला पहला आइटम है तो इसको चूज कर लो, एक्सेप्ट, क्वांटिटी यहाँ पे कोई भी डाल दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, इनक्रिप्ट एंड सेव। पहला आइटम का कैटलॉग रेडी, दूसरे आइटम का, ये दूसरा आइटम, ये प्रोडक्ट बिड में लेट होता है, कस्टम बिड में जनरली तुरंत आ जाता है। ये वाला आइटम प्रोडक्ट बिड में ही ये अप्रूवल नहीं आया था, जो कस्टम बिड में देखो आ गया तुरंत, इनक्रिप्ट एंड सेव हो गया दोनों आइटम। कंटिन्यू। अब रेट यहाँ पर भी एक आइटम का डालना, एक क्वांटिटी का डालना है, पाँच क्वांटिटी एक क्वांटिटी का रेट डालना है। तो वहाँ पे मैंने अस्सी हजार डाला था, यहाँ पे मैं दो लाख भी डाल सकता हूँ, दो लाख पचास हजार वो भी डाल सकता हूँ। पैड का वहाँ पे मैंने नाइन्टी डाला था, यहाँ पे मैं थर्टी फाइव थाउजेंड भी कोट कर सकता हूँ। हम लोग fourteen lakh twenty five thousand rupees में कोट कर रहे हैं। बस इनक्रिप्ट एंड सेव। आगे सेम प्रोसीजर रिपीट हो जाएगा, सिर्फ इसमें मेक इन इंडिया सर्टिफिकेट एक नया आएगा जो पहले के क्लासेस में नहीं थे। अब देखो इसमें एमएसएमई बाय डिफॉल्ट मैं जो रीसेलर कैटलॉग अपलोड किया इसलिए ऑप्शंस मेरे लिए डिसेबल है। बाय डिफॉल्ट मैं नो हूं क्योंकि मैं ओईएम नहीं हूं, you are not OEM, इसके वजह से एमएससी का बेनिफिट मैं नहीं ले सकता। और इसमें मेक इन इंडिया का सर्टिफिकेट अपलोड होगा। चलो ये भी दिखाई देता हूँ, डॉक्यूमेंट्स एक अपलोड कर देता हूँ।
ये तो बाय डिफॉल्ट नो रहेगा। मेक इन इंडिया को मुझे नो करके हम आगे नहीं बढ़ सकते। सेव करेंगे ऐसा एरर आएगा, तो मुझे यस करना ही पड़ेगा। और क्लास वन मतलब फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा, तो एक मेक इन इंडिया का सर्टिफिकेट बना के और यहाँ पे अपलोड कर देना है। इसको भी सेव करो।
ये सर्टिफिकेट तो वही ना सर जो आपने दिखाया था।
हाँ हाँ, जो मैंने दिखाया बराबर। एक्सेप्ट करो, वेरीफाई करो, हो गया टेंडर सबमिट। बोलो कस्टम बिड में कोई डाउट्स है?
तो मेक इन इंडिया का जो सर्टिफिकेट है वो कोई भी बना के डाल सकता है।
एक्चुअली यदि आप प्रॉपर बात करेंगे तो ये ओईएम के लेटर हेड में होना चाहिए, ये प्रॉपर। पर हाँ, पर अभी ओईएम के लेटर हेड में मिलना बड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि कोई देना ही नहीं चाहता।
और अगर सेलर डाले तो सर
इसके वजह से आप अपने लेटर हेड में भी डाल के काम चला सकते हो।
तो जो हमने प्रोडक्ट पे डाला सिक्सटी परसेंट या नाइन्टी परसेंट उतना ही
हाँ, तो वो आपको लेटर हेड में डालना पड़ेगा।
सर तो लास्ट में लिख रहा है verify OTP e sign DSC वो क्या है?
ई साइन से भी कर सकते हैं और डिजिटल सिग्नेचर से भी आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं। तीनों ऑप्शंस अवेलेबल है।
जब वेरीफाई विथ ओटीपी मतलब मोबाइल पे ओटीपी आ जाएगा।
मोबाइल पे, यस,
अच्छा अच्छा। डीएससी जो डिजिटल सिग्नेचर डोंगल होता है वो मैंडेटरी नहीं होता है।
डिजिटल सिग्नेचर होता है उस, हाँ हाँ, ई साइन भी उसी का एक पार्ट है। तीनों में किसी से भी आप वेरिफिकेशन करके टेंडर सबमिट कर सकते हैं।
सर कस्टम बिड में जैसे आपने एक प्रोडक्ट ऐड करा भी, अब सपोज कोई प्रोडक्ट क्यू टू का है, वो कस्टम बिड में बिना ऑथराइजेशन के हो जाएगा सर?
हाँ हाँ हाँ, होगा नहीं क्यों? अब मुझे क्या पता था वो सैनिटाइजिंग नैपकिन क्यू टू में है या क्यू थ्री में, मुझे पता ही नहीं ना, मैंने तो चेक भी नहीं किया।
तो हो
आपने चेक किया होगा तो आपको पता होगा।
और आपके आपके कैट आपके कैटलॉग में भी वो आइटम अब शो हो जाएगा सर परमानेंट।
हो जाएगा ना। हाँ,
अब इनकेस बाद में हम एल वन करना चाहिए, डायरेक्ट परचेस करना चाहिए तो
एल वन नहीं होगा, कस्टम बिड ओनली फॉर वो participate करने के लिए।
अच्छा, ओनली फॉर कस्टम होगा
हाँ हाँ,
ना, एल वन ना डायरेक्ट परचेस वो कुछ नहीं होगा।
एल वन नहीं नहीं।
कस्टम ठीक।
चलिए तो पहले वाले टेंडर पे आते हैं जो हमारा अप्रूवल नहीं आया था, उसका देखते हैं अप्रूवल आया क्या है। प्रोडक्ट बिड वाला, एलईडी लाइट वाला, पार्टिसिपेट, सेलेक्ट कैटलॉग, देखो अभी तक अप्रूवल आया क्या, आ जाना चाहिए। हाँ देखो अब ये अप्रूवल आ चुका है, आ गया तो इसको चूज दिस कैटलॉग करो। पहले तक अभी तक इसका अप्रूवल नहीं आया था, तो ये हम लोगों ने अप्रूवल आ गया। सेम इनके टर्न सेव कर दीजिए। आगे रेट का वही रिपीट हो जाएगा जो हम लोग थोड़ी देर पहले कर रहे थे, उसी प्रोसेस को रिपीट होके काम आपका बन जाएगा। यहाँ पर भी वो रेट से मतलब नहीं है, हमने ट्वेंटी फाइव हंड्रेड डाला था, यहाँ जो रेट डालेंगे उसी रेट से हम कोट कोट करेंगे। मान लो यहाँ पे थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड डाल दिया तो उसके हिसाब से आ जाएगा। हंड्रेड क्वांटिटी के लिए थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड में कोट कर रहे हो। यहाँ सो एस्टिमेट प्राइस, एस्टिमेट हो गया, प्रोसीड, फिर इनक्रिप्ट एंड सेव, आगे डॉक्यूमेंट्स अपलोड और वही प्रोसेस रिपीट होगा।
क्लियर है? प्रोडक्ट बिड का भी।
इसमें सर ईएमडी और बीजी भी मांगा शायद।
सर तो लिखना क्या था?
क्या बोले?
इसमें सर ईएमडी और बीजी भी मांगा।
इसमें ईएमडी और बीजी भी मांगा है तो ईएमडी आप भर सकते हैं, ऑफलाइन मेथड में भरने का रहता है। चलो वो भी देख लो। आप इसमें डॉक्यूमेंट्स का तो बहुत भरमार है, एक एक करके डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देता हूँ।
सर ऐसे कई सारे टेंडर्स होंगे जिनमें बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी और ऐसा हमेशा पॉसिबल नहीं हो पाएगा कि हम सारे ही डॉक्यूमेंट्स दे पाए। तो इनकेस अगर इक्का दुक्का डॉक्यूमेंट्स मिस आउट भी होते हैं तो बायर क्या हमें रिजेक्ट कर सकते हैं?
वो तो बायर की मर्जी है, बायर आपको क्वालिफाई करे डिस्क्वालीफाई करे, वो हम कैसे बताएँगे। फिर बायर का है ना, आप उसमें एलिजिबल नहीं हो और आप घुस गए तो फिर बायर के ऊपर है।
सर ये इसमें मांग रहा है ईएमडी एग्जेम्पशन।
हाँ, यदि आपके पास आप ओईएम होते तो एग्जम्पशन मिलता, ओईएम नहीं हो तो क्या डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए, इसमें से किसी कैटेगरी में आप होने चाहिए। स्टार्टअप होना चाहिए, टर्नओवर आपका 500 करोड़ से ज़्यादा होना चाहिए, वेंडर असेसमेंट होना चाहिए, मतलब ओईएम, केवीआईसी, ये सब चीज़ों में किसी में भी आप होने चाहिए, तो फिर आपको ओईएम में आपको ईएमडी में एग्जम्पशन मिलेगा। तो हमारे पास तो कुछ भी नहीं है,
और ये ये सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट पीएसयू। अच्छा।
एजेंसीज वगैरह होती है, ये तो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट है, ये रजिस्टर्ड विद, यदि आपको सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट से कोई लेटर मिला हुआ है, अथॉरिटी मिला हुआ है कि एमडी में एग्जम्पशन मिलेगा तो आपको मिल सकता है। तो ये सब चीज़ें नॉर्म्स है, आप इसको गूगल पे सर्च करेंगे तो इसके डिटेल्स में आपको और भी आ जाएगा। तो फिलहाल हमारे पास ऐसा कुछ भी नहीं है, इसलिए हम दोनों में नो करते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो हमें ईएमडी भरना पड़ेगा। यदि हम ओईएम होते तो हमें ईएमडी भरने की जरूरत नहीं, पर इसमें ये ऑप्शन आ रहा है तो आप इसको बाईपास जरूर कर सकते हैं, पर गलत तरीके से, ये सही तरीका नहीं होगा। देखो हम बोलते थे यहाँ पे उद्यम का सर्टिफिकेट अपलोड कर देंगे और सेव कर देंगे तो मेरा ईएमडी एग्जाम्प्ट हो जाएगा, पर मैं प्रॉपर नहीं रहा। बायर चाहे तो मुझे डिस्क्वालीफाई कर सकता है क्योंकि मैंने product as a reseller upload किया है और मैं यहाँ पे बोल दिया कि मैं ओईएम हूँ। सेकंड, हम अब प्रॉपर प्रोसेस के साथ चलते हैं। पहचान में रहा तो ये प्रोसेस काम आ जाएगा, पहचान में नहीं रहा तो दोनों नो करोगे और इसको सेव। अब ईएमडी आ जाएगा तो आपको 10,400 का ईएमडी भरना ही पड़ेगा। कैसे ईएमडी भरोगे? तो यहाँ पे जनरेट ईएमडी ड्राफ्ट, यहाँ पे आपको डाउनलोड का रिक्वेस्ट आ जाएगा, ये ईएमडी का ड्राफ्ट कॉपी आ जाएगा। इसको बैंक में जाके आपको बीजी भर के लेके आना है, ठीक है। किस नाम से बनेगा ये सब कुछ आपको आ गया। तो ये बैंक से आपको बीजी आपको लेके आना है। बीजी लेके जैसे ही आ जाएँगे फिर आपको ये वाला फाइल यहाँ पे अपलोड करना है। कौन सा? बीजी का फाइल। जो आपका बीजी का फाइल होगा वो आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है।
हो गया अपलोड। अब कौन सा बैंक से आपने किया, वो बैंक का नाम, कौन सा ब्रांच है, वो ब्रांच का नाम, वहाँ का एफसी कोड क्या है, बैंक मैनेजर का नाम क्या है, बैंक मैनेजर का email ID, bank guarantee number जो आपने भरा वो बैंक गारंटी नंबर, बीड का नंबर।
सर
हाँ बोलिए।
ये जो फॉर्मेट है बैंक गारंटी की, तो सिमिलर फॉर्मेट हम इस्तेमाल कर
हाँ नहीं नहीं, ऐसा जरूरी नहीं कि यही फॉर्मेट यूज करना है, बैंक आपको अलग से भी फॉर्मेट देगा तो भी चलेगा।
अच्छा।
पर बाकी की चीजें इसमें ये सब जो इसमें मेंशन है वो मेंशन होना चाहिए, जैसे ईएमडी अमाउंट कितना है, बीड नंबर क्या है, आपका पूरा डिटेल्स, ये सब मेंशन होना चाहिए, किसके नाम से बना रहे हो, जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो मेंशन होनी चाहिए, है ना।
मेंशन होना चाहिए।
तो यहाँ पे आ गया ईएमडी अमाउंट, कितना अमाउंट, सेम अमाउंट होना चाहिए, दस हजार चार सौ, ये दस हजार चार सौ। ओके, ईएमडी वैलिडिटी डेट ये भी इसी फॉर्म में लिखा रहता है नीचे के पेज में। कब तक है, तेईस बारह दो हजार चौबीस, वही डेट डालना है, दूसरा डेट डालेंगे तो नहीं लेगा ये। तेईस बारह, ओके दे दिया। अब इसको सेव कर दो, आगे बढ़ जाएगा ईएमडी के साथ। सेम एक्सेप्ट करो, वेरीफाई करो, हो गया टेंडर सबमिट। विजय सर बोलिए।
सर ये जो ईएमडी भरते हैं हम, ये ईएमडी का अमाउंट जिस उसमें जमा होता है, जिस अकाउंट में, हाँ, तो क्या इसको जो बायर है वो उस अमाउंट को यूज कर सकता है?
हम्म। नहीं, बीजी बनेगा, बीजी, बीजी कैसे यूज कर सकता है, बैंक गारंटी है ये।
अच्छा, मतलब लॉक रहेगा अमाउंट।
हाँ लॉक रहेगा अमाउंट बराबर।
अच्छा अच्छा, ठीक है सर। और इसका ड्यूरेशन उसी डेट तक रहेगा, उसके बाद वापस?
हाँ, यहाँ टेंडर में लिखा रहा।
हाँ। हाँ, ये वापस सेलर के अकाउंट में चला जाएगा इस डेट के बाद ना सर?
हाँ इस डेट के बाद बराबर।
Okay sir.